Audio Jungle.
नमस्कार। BIHAR KI AWAZ में आपका स्वागत है। हम हाजिर हैं आपके सामने अभी तक की कुछ प्रमुख खबरों के साथ। बड़ी खबर बिहार के Samastipur से आ रही है, जहां मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत निर्मित उजियारपुर प्रखंड के लखनीपुर महेशपट्टी पंचायत के सरस्वती चौक से जलेबी चौक तक जाने वाली सड़क बनने से छह माह के अंदर ही टूटकर बिखरने लगी है। सरस्वती चौक से जलेबी चौक होकर मुसरी घड़ारी के रास्ते अन्य जगहों की ओर जाने वाले इस मार्ग से रोजाना सैकड़ों दो पहिया वाहन तथा चार पहिया वाहन गुजरता है। इस मार्ग पर जगह जगह बने गड्ढे के कारण राहगीरों के आवागमन में दुर्घटना की संभावना बनी रहती है। पाँच साल की गारंटी वाली इस सड़क की ऐसी हालत देखकर ही निर्माण के समय बरती गई अनियमितता उजागर होने लगी है। उल्लेखनीय है कि इस सड़क के निर्माण के समय की गई अनियमितता के कारण जहां यत्र तत्र सड़कों का धंसना शुरू हो गया है, वहीं दूसरी ओर इस सड़क का पिचिंग भी उखड़ना शुरू हो गया है। यह सड़क मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना के अंतर्गत निर्मित है, जिसका शिलान्यास उजियारपुर विधानसभा क्षेत्र के वर्तमान विधायक आलोक कुमार मेहता ने विगत वर्ष फरवरी माह में किया था। इस तरह बेतहाशा इतनी जल्दी सड़क के उखड़ने से स्थानीय ग्रामीणों में काफी गुस्सा देखा जा रहा है। इस बाबत पूछे जाने पर स्थानीय उजियारपुर विधानसभा क्षेत्र के विधायक आलोक कुमार मेहता ने कहा कि सड़क के जगह जगह टूटने की जानकारी उन्हें मिली है, जिसके संबंध में उन्होंने ग्रामीण कार्य विभाग कार्य प्रमंडल दलसिंह सराय से बातचीत कर ली है। बहुत जल्द ही सड़क की मरम्मत करवा ली जाएगी। स्थानीय ग्रामीणों में लखनीपुर महेशपट्टी पंचायत के पूर्व मुखिया रिजवी उर्फ भाईजान, मोहम्मद जकाउर रहमान, मोहम्मद अनाम, मोहम्मद ताज, मोहम्मद तौशीफ, मोहम्मद तमीम, मोहम्मद फैजान, मोहम्मद चमद, मोहम्मद सितारे शेख, मोहम्मद हसीन तथा मोहम्मद अताउल्ला खान आदि ने बताया कि जिस समय सड़क का निर्माण किया जा रहा था, उस समय भी ठेकेदार के द्वारा इस सड़क में घटिया क्वालिटी के सामग्री का उपयोग किया जा रहा था, जिसका विरोध भी स्थानीय लोगों ने किया था, लेकिन ठेकेदार ने किसी की नहीं सुनी और अपने मन से जैसे तैसे सड़क बनाकर चला गया, जिसका परिणाम यह हुआ कि सड़क बनने के तीन से चार माह बाद ही दर्जनों जगह टूट गई, जिसमें अलीनगर में एक पुल के पास तथा एमआर जनता कॉलेज के पास टूटी हुई सड़क कभी भी जानलेवा साबित हो सकती है। अभी तक के लिए बस इतना ही। कुछ देर बाद हम फिर हाजिर होते हैं कुछ अन्य खबरों के साथ। तब तक बने रहिए BIHAR KI AWAZ के साथ। नमस्कार।
ट्रक से बैठले हन अभी दस ई चौदह चकवा नहीं गेलै हन बालू लऽ के ट्रक।
रोड महेशपट्टी में एक सड़क थी, वो नहीं बन रही थी। उसका कारण था कि जिस योजना में उसको पास कराया गया था पहले, वो योजना समाप्त हो गई थी। नई योजना में उसको लाने में काफ़ी समय लगा और आज मैं समझता हूँ कि वहाँ सड़क अच्छी तरह बन के तैयार है। आपने भी आपने भी ऑब्जर्व किया होगा।
जी जी। सर, देखने में ऐसा आया है, वो महेशपट्टी वाली सड़क जो जगह जगह से टूट रही है और एक जगह पुल के नज़दीक लगभग 10 से 15 फीट में नीचे धंस गया है, लगभग डेढ़ फीट।
दो दो जगह की शिकायत मिली है और मैंने विभागीय पदाधिकारी को कहा है कि उसका ऑब्जर्वेशन करके और उसका करेक्शन करें। वो पुल के पास जो अप्रोच रोड है, वो अप्रोच रोड में वो है और एक जलेबी चौक के आसपास है।
जी।
दोनों जगह के बारे में हमने बताया है और हमने कहा कि पूरे सड़क का ऑब्जर्वेशन करके उसके रिपोर्ट पेश करने के लिए और उस पर करेक्टिव एक्शन लेने के लिए।
ये रोड धंसा कैसे है?
रोलर सही से नहीं चला, इसीलिए जो है रोड धंस गया।
जिस समय रोड बन रहा था उस समय आप लोग बोले थे।
हाँ हम लोग बोले थे कि रोलर पुल के पास सही से चलाइए, तो पहले पुल जो है बाद में बनाया गया, रोलर बाद में पहले रोड बना दिया, उसके बाद बाद में पुल बना, तो रोलर सही से चला ही नहीं।
अभी कैसे धंसा है ये?
अभी तो एक ट्रक गया है बालू लोड करके छः चक्का, उसी के वजह से यहाँ पर धंस गया।
कितना दिन पहले रोड बना था?
रोड जो है आज से चार महीना पहले बना है।
चार महीना में ही रोड का ये हाल हो गया।
हाँ ये हाल हो गया रोड का।
आपका नाम?
मेरा नाम मोहम्मद तौसीफ़ है।